आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम लोग बात करेंगे राजद विधायक चेतन आनंद के बारे में, जो राजद के राज्यसभा सांसद मनोज झा के राज्यसभा में दिए एक बयान पर बिना बात का बतंगड़ बना रहे हैं। आप सभी को बता दें कि बीते दिन जब संसद में मोदी सरकार द्वारा लाए गए महिला आरक्षण बिल पर बहस हो रही थी, उसी दौरान मनोज झा ने भी इस बिल पर राजद की तरफ से अपना पक्ष रखा, जिसमें मनोज झा ने ओबीसी महिलाओं को भी इस बिल में शामिल करने का मोदी सरकार से अनुरोध किया। मनोज झा अपने इसी भाषण के अंत में ओम प्रकाश वाल्मीकि जी की एक कविता पढ़ी, जिसका शीर्षक था ठाकुर का कुआं। उसी को लेकर सारा विवाद छिड़ा हुआ है। आप सभी को बता दें कि मनोज झा ने सदन में इसी कविता को पढ़ने के बाद इस कविता में प्रयोग होने वाले ठाकुर शब्द का अर्थ भी समझाया है, जिसमें उन्होंने प्रत्येक व्यक्ति के अंदर होने वाले ठाकुर की बात कही है। आप सभी को स्पष्ट कर दें कि मनोज झा ने यह भाषण 21 सितंबर को राज्यसभा में दिया था, लेकिन चेतन आनंद द्वारा इस पर सवाल 27 तारीख को उठाया गया है, जिससे यह साफ स्पष्ट होता है कि राजद विधायक चेतन आनंद द्वारा राजनीतिक फायदे के लिए बिना मतलब का बात का बतंगड़ बनाया जा रहा है। आपको बता दें कि मनोज झा के इसी बयान पर पूर्व सांसद आनंद मोहन ने भी हद पार करते हुए मनोज झा का जीप काट लेने की बात कही है। सूत्रों की माने तो राजद के नेताओं ने इस पूरे मसले पर lalu prasad yadav से चेतन आनंद पर कार्रवाई करने की मांग की है। राजद के नेताओं का मानना है कि अगर चेतन आनंद को मनोज झा की किसी बात से असहमति थी तो उन्हें पार्टी फोरम में बात रखनी चाहिए थी, न कि इस पर राजनीति करनी चाहिए थी। वैसे आगे यह देखना दिलचस्प रहेगा कि lalu prasad yadav चेतन आनंद पर कार्रवाई करते हैं या नहीं। वैसे इस वीडियो पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।